Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए algebra का रिवीजन क्लास लेके आया हूं, जिसमें आज हम लोग जानेंगे मैथ्स में algebra के बारे में। algebra में इससे पहले भी आपका वीडियो डाला जा चुका है, जहां पे हम सारे चीज को आपको क्या किए हैं, कॉन्सेप्ट को क्लियर किए हैं। बेसिक कॉन्सेप्ट से लेके आपका हार्ट तक में भी आपको कुछ कुछ चीज बताया गया है। और आज हम इसमें क्या करेंगे, रिवीजन करेंगे। जो भी आपका Square Based Formula है, सारे Square Based Formula को हम आज क्या करेंगे, रिवाइज करेंगे। और इसको एक बार आप देख लीजिएगा तो रिकॉल हो जाएगा, क्योंकि आप बहुत सारे बच्चे लोग को सीनियर क्लास में जाने के बाद भी A square plus B square, A square minus B square में डिफरेंसेस पता नहीं चलता है। तो चलिए देखते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानेंगे आज सारे Square Based Formula को एक बार रिकॉल कर लेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे, आज स्टार्टिंग करेंगे हम a plus B का होल स्क्वायर से। इसके साथ साथ एक्स्ट्रा जो भी फार्मूला है उसको भी आपको बता दिया जाएगा और अच्छे से देखिए, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे सीनियर क्लास में जाने के बाद भी बार बार बोला जा रहा है कि वहां पे बहुत सारे बच्चे को कंफ्यूजन होता है और जो जूनियर क्लास में है उनको भी ये जरूरत है। तो चलिए सबसे पहले हम देखेंगे a plus B का होल स्क्वायर। देखिए a plus B का होल स्क्वायर का दो फॉर्मूला होता है, जिसमें सबसे पहले तो होता है, एक होता है A square plus B square plus two A B. इसी को A square plus two A B plus B square भी बोलेंगे, बात एक ही है, दोनों सेम ही चीज है। इसका एक और फॉर्मूला होता है ए प्लस, अगर हम बात करेंगे इसका सेम चीज अगर बात करेंगे तो यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस कर देंगे, और एक फॉर्मूला इसका होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, और यहाँ पर हम करते हैं प्लस फोर ए बी। ये देखिए ये फॉर्मूला होता है। सबसे पहले तो एक चीज और जान लीजिए आप कि स्क्वायर जब बोला जा रहा है स्क्वायर, तो स्क्वायर में आपको ध्यान में रखना है कि अगर a into ए करते हैं तो ए स्क्वायर आता है, ठीक है, b into B करेंगे तो आपको बी स्क्वायर आता है। उसी प्रकार से a plus B into अगर हम a plus B करेंगे, यहाँ बीच में कोई सिंबल दे या ना दे, बात एक ही चीज है, मल्टीप्लाई का ही फॉर्म होता है। तो ये होता है आपका a plus B का होल स्क्वायर। सेम इसी का अगर हम माइनस में भी बात करेंगे तो सेम चीज हो जाएगा। A minus B में अगर हम a minus B से करते हैं मल्टीप्लाई, तब जाके ये आता है a minus B का whole square, not a square minus b square, a square plus b square, ये नहीं, ये आपको ध्यान में रखना है। तो सेम चीज a plus B का होल स्क्वायर है, इसको हम प्रूव करके भी आपको दिखाए हैं, आप वहां पे इसको देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे प्रूव हम नहीं करेंगे, सिंपली हम बस इसको एक बार क्या करेंगे, रिकॉल करने के लिए लाए हैं, तो आप ध्यान रखिएगा। तो चलिए सबसे पहला तो ये एक फॉर्मूला हो गया। सेकंड में अगर हम बात करेंगे तो a minus B का होल स्क्वायर होता है, सेम चीज होता है a square plus b square होता है, यहाँ प्लस टू ए बी, यहाँ प्लस तो यहाँ प्लस, यहाँ माइनस तो यहाँ पे आपका क्या हो गया, माइनस हो गया। नेक्स्ट हम बात करेंगे सेम जैसे इसका एक और एक्स्ट्रा फॉर्मूला है, ये सब स्टैंडर्ड फॉर्मूला में आता है, आपको ध्यान में रखना है, ये भी भी आई है, आगे जाइएगा तो सीनियर क्लास में आपको ये सारा का यूज आपको पड़ता है, तो इसलिए ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसमें तो a plus B का होल स्क्वायर और माइनस फोर ए बी होता है, ठीक है, ये दोनों फॉर्मूला आपको याद रखना है। नेक्स्ट इसके बाद हम बात करेंगे तीसरा, तीसरा जो फॉर्मूला है आपका A square plus B square अगर हम बात करेंगे तो A square plus B square जो होता है वो होता है सेम चीज, इसका भी दो फॉर्मूला होता है, एक होता है ए प्लस बी का whole square minus two A B, और सेकंड अगर हम बात करेंगे तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर और प्लस टू ए बी। ये कैसे होता है ये भी हम बता देंगे आपको, ठीक है। पहले आप देख लीजिए। चौथा अगर हम बात करेंगे तो सेम चीज होता है, A square minus B square में अगर हम बात करेंगे तो एक बार इसी को हम क्या करेंगे प्लस में और एक बार इसी को माइनस में, यानी कि A plus B into A minus B, ये आपका हो गया ये। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसमें पांचवा, तो पांचवा में अगर हम बात करेंगे तो ए प्लस बी प्लस एक और चीज अगर आप जोड़ना है तो सी कर दीजिए, तो A plus B plus C का होल स्क्वायर अगर हम बात करेंगे तो ए स्क्वायर होता है प्लस बी स्क्वायर होता है प्लस सी स्क्वायर होता है और plus two multiplied by A B plus B C plus C A होता है। इस चीज को याद रखना है, ये आपका हो गया। तो ये आपका स्क्वायर बेस्ड में ये नॉर्मल सा जो सिंपल सा फॉर्मूला है आपको देखने के लिए हर जगह पे मिलेगा। और इसका यूजेज जो है, आप सीनियर क्लास में आप जाइएगा, आप कंपटीशन के क्लास में भी जाइएगा तो वहां पे भी आपको ये सारा चीज का यूज देखने के लिए मिलेगा। और ये आपको पहले मैं बता चुके कि A plus B into A plus B करेंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर आएगा। यहां पर देखिएगा ये क्या होता है, सिंपल सा चीज यहाँ पे दिखाया गया कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर अगर आपको दिया हुआ है A square plus B square plus two A B, तो याद रखिएगा अगर सेम चीज को हम क्या करेंगे, इसी चीज को यहाँ पर ए माइनस बी का होल स्क्वायर अगर है तो इसको जब तोड़िएगा तो A square plus B square, ये ये एक्स्ट्रा फॉर्मूला, ये कोई ट्रिक नहीं है। ये रीजन क्या है, जब इसको तोड़िएगा, अगर इनकेस हम इसको लेते हैं, इसको उठाते हैं और इसको तोड़ने का कोशिश करते हैं, ये वाला जो पार्ट है इसको तोड़ने पर देखते हैं कि क्या आता है, आखिर एक्चुअली आता क्या है। तो हम देखते हैं यहाँ पे ए माइनस बी का लिखा हुआ है whole square plus four A B, अगर ये लिखा हुआ है तो आप अभी पढ़ चुके हैं कि ए माइनस बी का होल स्क्वायर है, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर की जगह पे ये ये पूरा पार्ट लिख सकते हैं, तो A square plus B square और आपका हो जाएगा माइनस टू ए बी, और पहले से यहाँ प्लस फोर ए बी है, तो आप ध्यान दीजिएगा A square plus B square और प्लस फोर ए, ये माइनस टू ए बी जो है ये फोर ए बी से ये होगा तो ये प्लस टू ए बी हो जाएगा, फोर ए बी और two A B same cast है, सेम कास्ट है तो चार में से दो जाएगा तो चार में से दो जाएगा, दो हो जाएगा, तो टू ए बी यानी कि यहाँ पर दो ए बी हो जाएगा। तो आपका देखिए A square plus B square plus two A B, तो A square plus B square plus two A B किसके जगह पर, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यानी कि इसको भी हम तोड़ते हैं, एग्जैक्टली तोड़ने पर हमको सेम चीज यही मिलता है, इसीलिए इसको ये चीज लिखा जाता है। सेम चीज अगर यहां भी अगर ये लिखा हुआ है तो अगर आप इस पार्ट को तोड़िएगा, इस वाले पार्ट को अगर आप तोड़ते हैं तो आपको सेम चीज ये मिल जाएगा। तो यही से इसको किया गया। लेकिन हाँ, इसका कुछ कुछ कंडीशन में यूजेज होता है, वहां पे आपको कैसे कैसे यूजेज होता है वो सारे क्वेश्चंस आपको जब आएंगे वहां पे तो उसका एक पर्टिकुलर क्लास लाएंगे, उसमें आपको इसका भी यूजेज आपको क्या कर दिया जाएगा, बता दिया जाएगा। तो सबसे पहले तो ये था, तो ये आपका दोनों क्लियर हो गया। नेक्स्ट हम बात करेंगे ये, तो ये भी देखिए A square plus B square, तो A square plus B square ये कोई फॉर्मूला कुछ ऐसा पर्टिकुलर नहीं होता है। बहुत लोग से पूछ पूछिएगा आप A square plus B square तो 70 से 75% बच्चे जो होते हैं इसका आपका फॉर्मूला बताते हैं A plus B into A minus B. आपको पता होना चाहिए, बोलने से पहले ये भी देखना चाहिए कि क्या होता है। सबसे पहले आपको पता है A square minus B square का होता है A plus B into A minus B, तो ये तो बिल्कुल होगा ही नहीं, तो गलत आंसर भी बोलने से पहले सोचना चाहिए दस बार के क्या बोल रहे हैं आप।
तो A square plus B square, तो देखिए A square plus B square यही पूछ रहे हैं हम आपसे, A square plus B square, ये राह में रोड़ा कौन बन रहा है, ये प्लस टू ए बी, ये प्लस टू ए बी राह में रोड़ा बन रहा है, तो ये प्लस टू ए बी को बराबर के इस साइड आप क्या कीजिए, भेज दीजिए। तो आपको पता है जनरली आप जान रहे हैं कि अगर प्लस को बराबर के उस साइड भेजते हैं माइनस होता है, माइनस को भेजेंगे तो प्लस होगा, गुना को भेजेंगे तो भाग होगा, डिवाइड हो जाता है। और डिवाइड को अगर आप भेजते हैं, अगर आप डिवाइड को भेजते हैं बराबर को उस साइड तो ये क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है, ठीक है ना। अगर आप स्क्वायर को भेजते हैं, स्क्वायर को बराबर को उस साइड भेजते हैं तो स्क्वायर रूट हो जाता है। ये सारा चीज आपका, अगर आप क्यूब को भेजते हैं, क्यूब को भेजिएगा, क्यूब को भेजिएगा तो यहाँ पर आपका क्यूबिक रूट हो जाएगा। तो ये सारा चीज आपको बेसिक से चीज है, ये सारा आपको पता होना चाहिए। बराबर के इधर से उधर करने पर ये आपका लीनियर इक्वेशन में आप पढ़े हैं तो सेम चीज यहाँ प्लस टू ए बी को बराबर के इस साइड भेजिएगा तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका माइनस टू ए बी हो जाएगा। तो वही चीज क्या हुआ है, देखिए ये प्लस टू ए बी इधर आया तो माइनस टू ए बी, यानी कि सीधा सा यहीं से फॉर्मूला। तो इसका भी दो फॉर्मूला इसलिए बताएं क्योंकि ये प्लस वाले में भी ये आता है और माइनस वाले केस में भी ये वाले में आता है, तो इसीलिए ए माइनस बी का whole square minus two A B को बराबर इस साइड लाइएगा तो प्लस टू ए बी हो जाएगा, यानी कि ए माइनस बी का whole square plus two A B किसके जगह पर, A square plus B square के जगह पर। तो ये दोनों फार्मूला होता है। सेम चीज यहाँ पर हम ये ये भी क्लियर हो गया। नेक्स्ट हम फोर नंबर बात करेंगे तो A square minus B square, A square minus B square, यहाँ पर आपको ध्यान में रखना, बहुत बच्चे ये ये भी गलती करते हैं। अगर जनरली उनसे पूछा जाए, नाइन्टी परसेंट बच्चे से देखा गया है कि अगर आप उनसे क्वेश्चंस पूछते हैं किस टाइप का, अगर एक सिंपल सा क्वेश्चन उनको दिया जाए कि three A square plus seven B square क्या होगा, तो बहुत सारे बच्चे इसमें क्या करते हैं कि three A plus seven B और एक बार इसी को क्या करेंगे three A minus seven B, तो ये आपका गलत हो जाएगा, याद रखिएगा। ये कभी भी ये निकलता है तो याद रखिएगा, ये यहाँ पर दिया हुआ है, इसका मतलब क्या होता है इसका कि इसको हम स्क्वायर रूट निकालते हैं, ठीक है, इसका भी स्क्वायर रूट निकालते हैं, इस वक्त इसका भी स्क्वायर रूट निकालते हैं। स्क्वायर रूट निकालने के बाद मतलब रूट निकाल, वर्गमूल निकालने के बाद हम उसको क्या करते हैं, एक बार प्लस में लिखते हैं और एक बार माइनस में लिखते हैं, ये कॉन्सेप्ट होता है। ये अगर हम बोलेंगे तो ये गलत हो जाएगा। तो एक्चुअली इसका आंसर होगा क्या, यहाँ प्लस नहीं, यहाँ माइनस कर दीजिए, ये माइनस है, ठीक है। ये होगा क्या इसका, तो इसका भी हम बता देंगे लास्ट में आपको, लेकिन सबसे पहले आप देख लीजिए इस बेस पे क्वेश्चंस कैसा होगा। तो आपको ऐसा रह सकता है फोर ए स्क्वायर माइनस आपका नाइन बी स्क्वायर यहाँ हो सकता है, तो इसको भी हम क्या करेंगे, बहुत लोग इसमें भी लिख देंगे four A plus nine B और four A minus nine B not, ये गलत हो जाएगा। सबसे पहले तो इसको इस फॉर्म में लाना पड़ेगा, तो टू ए का होल स्क्वायर लिखना पड़ेगा और थ्री बी का होल स्क्वायर लिखेंगे तो टू ए और थ्री बी, अब ये आ गया, अब ये आ गया ए स्क्वायर, अब ये आ गया बी स्क्वायर, अब ये ए और बी है तो अब हम यहाँ लिख सकते हैं टू ए माइनस थ्री ए, two A plus three B और multiplied by two A minus आप थ्री बी कर सकते हैं। तो ये होता है, ये केस हो सकता है, लेकिन इस टाइप से जो दिया हुआ है ऊपर वाले में ऐसे नहीं होगा। तो इस चीज को ध्यान में रखना है आपको, स्क्वायर रूट निकालना ही पड़ता है, उसके बाद ही हम करते हैं। इसका थ्री का स्क्वायर रूट अगर हम निकालेंगे परफेक्ट स्क्वायर रूट होता नहीं, क्योंकि ये परफेक्ट स्क्वायर है ही नहीं, तो परफेक्ट स्क्वायर रूट कैसे इसका निकलेगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसी में, तो ये आपका ध्यान में रखना है, इसमें अलग अलग पैटर्न के आते हैं क्वेश्चंस। अगर इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो इसको देख लीजिए कि आप करिएगा क्या, ये एक इंपॉर्टेंट है। किसी भी जनरली बच्चा से अगर पूछना है तो आप पूछ सकते हैं, बहुत लोग गड़बड़ा जाते हैं इसमें। इसको हम बना सकते हैं, इस फॉर्म में भी इसको ला सकते हैं, लेकिन कैसे, तो एक चीज याद रखिएगा इससे पहले आप कि अगर हम बात करेंगे root three into root three तो क्या होता है, खाली three. Root four into root four बात करेंगे तो खाली फोर होता है। क्यों? क्योंकि रूट थ्री में रूट थ्री से करेंगे तो रूट नाइन होगा, रूट नाइन का स्क्वायर रूट निकालिएगा थ्री होगा, तो रूट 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 यानी रूट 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 होगा, यानी कि रूट रूट खत्म हो जाएगा, खत्म, यानी root four into root four खाली फोर होगा, यानी फोर फोर जा सिक्सटीन, और सिक्सटीन का अगर रूट निकालिएगा, आप स्क्वायर रूट निकालिएगा तो फोर होगा। तो इसी वजह से तो वही चीज यहाँ देखना है आपको कि जब इस फॉर्म में यहाँ क्वेश्चन लिखा रहेगा ना कि three A square minus seven B square, तो आप इसको लिख सकते हैं, देखिए स्क्वायर के फॉर्म में रूट थ्री ए का होल स्क्वायर और माइनस सेवन बी लिखा हुआ है, तो रूट सेवन बी का क्या कर दीजिए आप, होल स्क्वायर कर दीजिए। अब आप इसको लिख सकते हैं, देखिए A square minus B square, अब लिख सकते हैं root three A plus seven root seven B, और ये ध्यान में रखना बी बाहर है रूट से, फिर इसी को आप क्या करिएगा root three A minus root आपका सेवन बी, एक बार प्लस में और एक बार माइनस में। तो देखिए इस टाइप से आप इसको बना सकते हैं, तो इसको याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसी में, तो ये ये इसमें आपका इस टाइप से पैटर्न आपको देखने के लिए मिलेगा, A plus B plus C, A plus B plus C generally जो होता है आपको इसका यूजेज नॉर्मल केस में नहीं मिलता है, इसका यूजेज जो है आपका स्पेशल केस में मिलता है। स्पेशल केस में जैसे अगर हम बात करेंगे स्पेशल केस में कैसे, तो आपको बता दे रहे क्वेश्चन, जैसे यहाँ पर ये तो फॉर्मूला पता है आपको A plus B plus C, तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चंस का पैटर्न इस टाइप से आपको रहेगा, बोलेगा A plus B plus C का वैल्यू मान लेते हैं आपको दे देगा कि ट्वेल्व है, ठीक है, इस टाइप से आपको दे देगा A plus B plus C का वैल्यू आपको क्या है ट्वेल्व है। फिर आपको यहाँ पर बोल देगा कि A B plus B C plus C A is equals to कुछ भी दे सकता है, मान लेते हैं आपका ये, मान लेते हैं यहाँ इसको और बड़ा कर दीजिए, थोड़ा सा ट्वेंटी फोर कर दीजिए, मान लेते हैं इसको आप कर दीजिए ट्वेल्व कर देते हैं, ठीक है। अब ऐसे केस में देखिए यहाँ ये क्वेश्चन हो गया कि if if बोल देगा if A plus B plus C is equal to twenty four और A B plus B C plus C A का वैल्यू ट्वेल्व है, तो यहाँ पर ये दिख भी नहीं रहा होगा, फिर भी यहाँ बोल रहे हैं तो सुनाई दे रहा होगा, आप देखिएगा यहाँ पर क्या होगा कि अब इसमें पूछ देगा आपसे A square plus B square और प्लस सी स्क्वायर का वैल्यू बताइए कि क्या होगा। तो इस केस में यहाँ पर ऐसे कंडीशंस में जो होता है ना, आपको यहाँ पर ये फॉर्मूला जब तक याद आपको नहीं रहेगा तो वैसे कंडीशंस में आपको क्या हो सकता है, ये प्रॉब्लम हो सकता है, मिल सकता है देखने के लिए। तो देखिए इसमें हम क्या करेंगे, इसको हम बना लेते हैं। चलिए देखिए ये A square plus B square plus C square, तो सबसे पहले तो आप फॉर्मूला देख लीजिए कि आपको पता होना चाहिए कि A plus B plus C जो होता है इसका फॉर्मूला या 24 लिखा हुआ है। तो अगर हम क्या करेंगे यहाँ पर स्क्वायरिंग बोथ साइड कर दीजिए, स्क्वायरिंग अगर आप बोथ साइड करते हैं, स्क्वायरिंग बोथ द साइड्स करते हैं, तो यहाँ पर आपको क्या हो जाएगा, A plus B plus C जो लिखा हुआ है, A plus B plus C का होल स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ 24 का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो 24 का ए प्लस बी का होल स्क्वायर अगर A plus B plus C का होल स्क्वायर करते हैं तो देखिए आपको मिलेगा क्या यहाँ पे, A square plus B square plus C square plus two into A B plus B C और प्लस सी ए। तो देखिए ये हो गया ब्रैकेट बंद, और यहाँ 24 का स्क्वायर करिएगा तो 24 का स्क्वायर 576 होगा, यानी 576 होगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे, देखिए हमसे पूछ रहा था क्या A square plus B square plus C square, इसके बाद रहा में ये रोड़ा कौन बन रहा है ये, तो आपको पता होना चाहिए A square plus B square और प्लस सी स्क्वायर के केस दिया हुआ है, प्लस यहाँ A B plus B C plus C A का वैल्यू पहले से दिया हुआ है ट्वेल्व, तो यानी कि टू इंटू ट्वेल्व कर सकते हैं बराबर फाइव सेवेंटी सिक्स कर देंगे। और यहाँ पर पता होना चाहिए कि A square plus B square और प्लस सी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा बारह दूनी चौबीस, यानी कि फाइव सेवेंटी सिक्स में से आप चौबीस सीधे आके यहाँ ये माइनस हो जाएगा, तो ये समथिंग जो भी आपका इसमें से माइनस करेंगे छह में से चार जाएगा दो, और ये सात में से दो जाएगा आपका पांच हो गया पांच, यानी कि फाइव फाइव टू, यानी कि फाइव फिफ्टी टू। तो देखिए इस टाइप के पैटर्न में आपको क्वेश्चंस देखने के लिए मिलता है, ठीक है। और इसी में अब आपके आगे आपको क्या मिलेगा, अब इसी का देखिए लिख देगा क्या आपको, एक चीज और देखिएगा ड्रामा यहाँ पर अब होगा क्या, ये हो जाएगा अब ट्रिक। ट्रिक क्रिक कुछ नहीं होता है, ट्रिक होता है किसी चीज में आपको आसान रहेगा इतना करने से, लेकिन आपको बेसिक पता होना चाहिए। जब तक बेसिक आपका क्लियर नहीं रहेगा आप ट्रिक को भी यूज नहीं कर सकते हैं। अब इसी क्वेश्चन का डायरेक्ट अगर बनाया जाएगा तो कुछ नहीं करते हैं, इसको आप सीधे ये ये वाला जो पार्ट दिख रहा है ना ये, तो इस सीधे इसमें ट्रिक में क्या करेंगे, चौबीस का स्क्वायर कर दीजिए और इसमें से हम क्या करेंगे माइनस टू इंटू जो ये आपका वैल्यू जो दिया हुआ है ट्वेल्व इंटू टू, सीधे आप माइनस कर दीजिए, हो गया वैल्यू निकल गया A square plus B square C, ठीक है, प्लस सी स्क्वायर का ये वैल्यू डायरेक्ट आपका क्या निकल जाएगा। अगर इस टाइप का क्वेश्चन देता है तो a plus B plus C का जो वैल्यू दिया हुआ है उसको स्क्वायर कर दीजिए और ट्वेल्व इंटू टू करके क्या करिए, ट्वेल्व इंटू टू नहीं टू इंटू समथिंग जो A B plus B C plus C A का जो वैल्यू हुआ है ना इसको दो से माइनस कर दीजिए और इसको स्क्वायर करके और सीधे इसमें से इसको माइनस कर दीजिए, आपका वैल्यू निकल जाएगा। तो इस टाइप से आपको क्वेश्चन का पैटर्न देखने के लिए मिलेगा। अब इसमें कुछ और भी फार्मूला है, इसमें a plus one by A बोले या x plus one by x का फार्मूला बोलेंगे तो उस पैटर्न में भी आपको देखने के लिए मिलेगा, तो उसको भी एक बार हम क्या करते हैं देख लेते हैं। जनरली जो होगा इसका इस टाइप से ही ये जो फार्मूला का यूज है आपका ज्यादातर केस में आपको उस फॉर्म में ही आपको मिलता है, और बाकी इससे रिलेटेड अगर आप कुछ क्वेश्चंस खुद से प्रैक्टिस करेंगे तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। बाकी ये तो क्लियर है, ये भी क्लियर है, इसमें भी इसमें भी आपको देखने के लिए मिलता है। इसी टाइप में कभी कभी ए प्लस बी में ए माइनस बी पूछता है तो वहां पे हम इसका यूज करते हैं, तो वो कुछ कुछ स्पेशल केस होता है वहां पे किया जाता है। तो उस टाइप का क्वेश्चन का जब कलेक्शन लाया जाएगा तो वहां पे हम क्या करेंगे इसको बता देंगे। सबसे पहले तो इतना आपका क्लियर हो गया। अब आपका थोड़ा सा x plus one by x का जो फॉर्मूला है उसको देख लेते हैं, और उसके बाद ये फिर इतना ही आपका रिवीजन में आपका Square Based Formula में आपको यही चार पांच छह सात आपका जो फॉर्मूला है वो आपको देखने के लिए मिलता है। तो चलिए इसको इरेज कर लेते हैं, उसके बाद फिर उसको भी देख लेते हैं।
चलिए नेक्स्ट हम आ जाएंगे आपका किस पे। अब a plus one by a के फॉर्म में देता है या इसी को आप x plus one by x के फॉर्म में भी लिखता है, आपका होल स्क्वायर लिखता है, तो इसको ही आप याद रखिएगा, ठीक है। x plus one by x के फॉर्म में देगा या आपको इसी को a plus one by a भी लिखता है, आप कंफ्यूज मत करिएगा, दोनों सेम ही चीज है, एक ही चीज को डिस्क्राइब किया गया है, ठीक है। x plus one by x होता है, इसमें क्वेश्चन का इसका स्क्वायर करेंगे अगर हम, अगर इसका बात करेंगे, चलिए देखिए इसका अगर हम बात करेंगे तो इसमें क्या होगा कि x square plus one by x square और प्लस क्या होता है टू, ठीक है। देखिए ये कुछ नहीं है, ये पूरे पार्ट को आप क्या कर लीजिए ए मान लीजिए, और ये पूरे पार्ट को आप क्या मान लीजिए, ये पूरा पार्ट आपका क्या हो गया, ये पूरा पार्ट आपका अगर हम बात करेंगे तो ये ए हो गया और ये पूरा पार्ट बी हो गया। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर पे ही ये बेस्ड है, a square plus b square. तो ए स्क्वायर एक जगह पर एक्स था तो एक्स का स्क्वायर कर दिए, बी स्क्वायर तो वन बाई एक्स का होल स्क्वायर करेंगे तो वन का स्क्वायर वन और एक्स का स्क्वायर आपका एक्स हो गया, तो x square plus one by x square plus two a b. तो ए बी की जगह देखिएगा एक एक्स होता और एक वन बाई एक्स होगा, तो एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, तो आपको एक्चुअल बचेगा क्या, आपका टू ही बचेगा। तो यहाँ पर एग्जैक्टली अगर हम बात करेंगे तो इसके जगह पर सीधे से x square plus one by x square और प्लस सीधे क्या लिखेंगे, टू लिखेंगे। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसी में a plus one by a भी बोलेंगे तो यही चीज हो जाएगा, a square plus one by a square और प्लस टू बोलेंगे। सेम केस अगर ये अगर हम बात करेंगे माइनस के केस में अगर बोलेंगे, सेकेंड फार्मूला में अगर हम बात करेंगे x minus one by x का होल स्क्वायर अगर बोला जाता है तो सेम चीज यहां पे भी आप करिएगा, क्या करिएगा, ए ये एक्स है तो एक्स के फॉर्म में कर दीजिए एक्स स्क्वायर और प्लस यहां भी वन बाई एक्स स्क्वायर और माइनस क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप से आपको देखने के लिए क्या होगा, क्वेश्चंस मिलेगा। ये फॉर्मूला हो गया। अब इस पे क्वेश्चन अगर हम बात करेंगे तो कैसा होगा देखने के लिए, तो देखिए इस पे जनरली क्वेश्चंस आपको देखने के लिए ऐसे मिलेगा, one x plus one by x equal to आपको बोल देगा फोर, अब पूछेगा x square plus one by x square का वैल्यू बताइए कि क्या होगा। तो सबसे पहले इसमें हम कुछ नहीं करते हैं, बेसिक अगर इसमें हम बात करेंगे तो कुछ नहीं, x plus one by x लिख दीजिए, बराबर अगर लिखा हुआ है फोर तो आप वही चीज कर दीजिए, स्क्वायरिंग आप कर दीजिए both side. Squaring both side करने के बाद आपका क्या होगा, ये देखिए x plus one by x है तो इसका होल स्क्वायर करिएगा और बराबर फोर है तो इसका भी आप होल स्क्वायर करिएगा। तो देखिए ये तो x square plus one by x square और प्लस आपका क्या मिलेगा, टू मिलेगा, और यहाँ पर फोर का स्क्वायर कितना हो जाएगा, सिक्सटीन। फिर यही चीज एक्स स्क्वायर और plus one by x square बात करेंगे और बराबर टू उधर आएगा तो सिक्सटीन में से टू जाएगा, तो सिक्सटीन में से अगर हम टू माइनस करेंगे तो आपका एक्चुअली बचेगा क्या, आपका फोर्टीन बचेगा। तो डायरेक्ट अगर हम बात करेंगे, अब इसी में से आपको डायरेक्ट क्या करता है इसका, अब बोलेगा ट्रिक बोलेगा, ऐसे ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। फिर से आपको बोल देगा x plus one by x बराबर आपको बोल देगा नाइन, अब पूछेगा x square plus one by x x square बराबर व्हाट क्या होगा, ठीक है। तो यहां पर भी हम देखिए क्या करेंगे, कुछ नहीं, एक्स स्क्वायर X प्लस जो वन बाई एक्स लिखा हुआ है तो x plus one by x का बराबर आपका नाइन है, दोनों साइड आप क्या कर दीजिए, स्क्वायर कर दीजिए, तो इधर बोथ साइड स्क्वायरिंग, तो एक्स स्क्वायर और प्लस यहाँ भी वन बाई एक्स स्क्वायर और माइनस क्या हो जाए, ये प्लस क्या हो जाएगा टू और बराबर नाइन का स्क्वायर एटी वन, तो x square plus one by x square अगर हम बात करेंगे तो एटी वन में से ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा टू, तो एक्चुअली बचेगा क्या आपका सेवेंटी नाइन, ठीक है, ग्यारह में से दो जाएगा नौ, तो सेवेंटी नाइन। अब यहां पर देखिए इसमें ट्रिक क्या बताया जाएगा, तो यहां इस, इस पार्ट को क्या मानेगा, आपको बुक में देखिएगा कहीं पे आपको तो ट्रिक इसमें बोला जाएगा, इसको ए मान लिया जाएगा, आप बोलेगा सीधे ए स्क्वायर, इस टाइप का केस अगर रहता है तो हम ए स्क्वायर माइनस क्या करते हैं, टू करते हैं, हो गया। अब ए स्क्वायर माइनस टू यानी कि सीधे इसमें से नाइन का स्क्वायर करिए, एटी वन, एटी वन में से टू जाएगा तो सीधे आपका वैल्यू हो जाएगा, यानी कि इस बेस पे अगर हम बात करेंगे तो सीधे नाइन का स्क्वायर और माइनस टू यानी कि सेवेंटी नाइन हो गया। सेम यहाँ पर बात करेंगे फोर वाला, तो फोर का स्क्वायर माइनस टू, तो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन माइनस टू करेंगे तो फोर्टीन हो जाएगा, ये हो गया। तो ये स्क्वायर बेस्ड में आपको मिलेगा, इसी में आपका क्यूबिक बेस में भी मिलता है, x plus one by x का बोलेगा आपको होल स्क्वायर, और यहाँ पर यहाँ क्यूबिक बोल देगा, फिर x cube plus one by x cube का ये पूछ सकता है, मतलब अलग अलग पैटर्न आपको देखने के लिए मिल सकता है, इसमें बहुत तरह का पैटर्न आता है। अगर इसमें पैटर्न पे बात करेंगे तो एक पार्टिकुलर सीधे इसी का स्क्वायर का और क्यूब का दोनों का वीडियो, क्योंकि दोनों एक दूसरे से कंबाइंड करके x to the power four plus one by x to the power four भी पूछता है आपसे, वहां पर भी अलग अलग केस आपको देखने के लिए मिलेगा। तो अलग अलग टाइप से इसको क्वेश्चन को क्या किया जाता है, बनाया जाता है। तो सबसे पहले तो इसका जो बेसिक है, एक बार हम बोले कि बेसिक रिवीजन करवा देते हैं, आप पहले बेसिक तो क्लियर कर लें, उसके बाद स्टैंडर्ड क्वेश्चंस को आप फिर देखेंगे। देखिए इसमें एक चीज और आपको देखने के लिए मिलेगा कि x plus one by x तो दिया हुआ है ही, कि मान लेते हैं आपको दे देगा कि x plus x plus one by x का होल ये दे देगा आपको, x plus one by x equal to nine दे देगा, ठीक है। अब इसमें से पूछ देगा आपसे क्या कि x minus one by x बराबर व्हाट, इस टाइप से पूछेगा। तो देखिए इस टाइप से भी आपको क्वेश्चन पूछेगा तो आपको कैसे बनाइएगा, तो ये थोड़ा सा स्टैंडर्ड हो जाएगा कि प्लस के केस दिया हुआ है, माइनस पूछ रहा है, तो सबसे पहले तो आपको क्या करिए कि स्क्वायर लिख दीजिए, x plus one by x का होल स्क्वायर लिख दीजिए, तो ये क्या हो जाएगा, नाइन का स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिएगा a प्लस बी का होल स्क्वायर की जगह पर एक फॉर्मूला लिखाया गया था आपको, a प्लस बी के होल स्क्वायर में आपको क्या लिखाया गया था शुरू में जब आप पढ़े थे, तो a माइनस बी का whole square, a minus b का whole square plus four a b. तो आप देखिए ये a प्लस बी का होल स्क्वायर है, यानी कि उसको इस फॉर्म में अगर इसका दो फार्मूला बोलेंगे, वो हम दो नहीं लिखे हैं, अगर दो लिखना रहेगा तो देखिए इसको लिख ही देते हैं। अगर इसको सेम चीज उस फॉर्मेट में अगर हम बोलते हैं तो इसको क्या लिखते हैं, ए प्लस बी, तो वहां पर क्या था ए माइनस, ये सीधे ए प्लस बी का होल स्क्वायर में क्या था, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो यानी यहाँ x minus one by x का होल स्क्वायर और प्लस वहां पर क्या था, प्लस क्या था, फोर ए बी, तो यहाँ पर सीधे प्लस क्या हो जाएगा फोर, क्यों, क्योंकि four A B, A B करिएगा x into one by x करिएगा तो फिर x into one by x cancel हो जाएगा, यानी कि अगर यहाँ पे करेंगे x into one by x करेंगे तो एक्स एक्स कैंसिल होगा तो एक्चुअली फोर ही बचेगा। तो सीधा सा कॉन्सेप्ट यहाँ पर कर दीजिए, यहाँ लिख दीजिए x minus one by x का होल स्क्वायर और प्लस फोर कर दीजिए और बराबर ये नाइन का स्क्वायर है तो ये एटी वन हो जाएगा। अब हमसे पूछ रहा था x minus one by x का होल स्क्वायर छोड़ दीजिए और बराबर ये क्या हो जाएगा प्लस फोर उधर जाएगा तो एटी वन में से फोर जाएगा तो ये समथिंग जो भी होगा ये प्लस है तो उधर जाएगा तो माइनस आएगा। तो अब यहां पर देखिए कि क्या होगा, ग्यारह में से चार जाए सतहत्तर होगा, यानी कि x minus one by x का होल स्क्वायर बोलेंगे तो सेवेंटी सेवन। तो खाली अगर हम बात करेंगे स्क्वायर कैंसिल होगा तो बराबर के उस साइड जाएगा तो ये रूट में चेंज हो जाएगा, यानी कि सीधा सा रूट अंडर सेवेंटी सेवन। तो इस टाइप से आपको आंसर देखने के लिए मिलेगा। तो इस टाइप से भी आपको क्वेश्चन मतलब प्लस वाला देगा और माइनस वाला पूछ सकता है, माइनस वाला भी देगा तो प्लस वाला पूछ सकता है, यानी कि इसी केस में अगर माइनस का भी आपको तो दे सकता है, माइनस के केस में अगर देगा तो माइनस के केस में भी आप निकाल सकते हैं सेम चीज, माइनस का भी केस दे सकता है। जैसे कहने का मतलब आपको इस टाइप से भी क्वेश्चंस देखने के लिए मिल सकता है कि आपको दे देगा x, वहां पर दिए थे प्लस, यहां पर दे देगा x minus one by x equal to nine दे देगा। अब पूछेगा आपसे कि x plus one by x बराबर व्हाट, तो इसको कैसे बनाएंगे। तो इस टाइप से भी क्वेश्चंस आपको देखने के लिए। फिर सेम चीज हम करेंगे, यहाँ पे कुछ नहीं करेंगे, यही चीज जो सेम पैटर्न बोले x minus one by x का होल स्क्वायर और बराबर यहाँ पर क्या करेंगे नाइन का स्क्वायर कर दीजिए जो समथिंग आएगा। फिर वही चीज यहाँ पर माइनस वाले में प्लस था, यानी कि x plus one by x का होल स्क्वायर और प्लस फोर के जगह पर यहाँ माइनस फोर था और नाइन का स्क्वायर एटी वन हो जाएगा। इस बार क्या हो जाएगा x plus one by x बात करेंगे तो बराबर क्या हो जाएगा, सीधे ये एटी, ये एट फोर उधर जाएगा तो एटी फाइव हो जाएगा, मतलब फोर माइनस फोर उधर जाएगा तो प्लस फोर होगा, और प्लस फोर यानी कि चार जुटेगा इक्यासी में तो इक्यासी चार पचासी, और स्क्वायर जब इसका ये स्क्वायर है ना, स्क्वायर कैंसिल करेगा तो रूट एटी फाइव, यानी कि x plus one by x का वैल्यू अगर यहाँ पर बात करेंगे तो रूट एटी फाइव आ जाएगा। तो इस टाइप से क्वेश्चन का पैटर्न आपको देखने के लिए मिलेगा। तो ये सारे क्वेश्चंस को आप क्या करिएगा रिवाइज कर लीजिएगा। ये एक बेसिक शॉर्ट्स आपका क्या है, छोटा सा वीडियो है जिसमें हम क्या करेंगे रिवाइज कर लेंगे बेसिक। जिनको ये सारे फार्मूला नहीं पता है उनके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बेसिक फार्मूला आपको जनरली आपको देखने के लिए हर जगह पे मिलेगा और हर कोई आपसे जनरली चलते फिरते आपसे कोई पूछ सकता है कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर का होगा क्या होगा, A square plus B square क्या होगा, तो इसको आपको याद रखना है। फिर इसके बाद हम क्यूबिक फार्मूला का फिर सेम पैटर्न पे एक वीडियो लाएंगे और वहां पे भी उसको हम क्या करेंगे एक बार डिस्क्राइब कर देंगे और उसके बाद फिर लास्टली हम बात करेंगे। तो इस बेस्ड पर जितना फार्मूला, इस पे जितना क्वेश्चंस आता है ना, इसका एक पार्टिकुलर वीडियो लेके आएंगे और वहां पर क्या करेंगे सारे क्वेश्चंस को हम क्या कर लेंगे सॉल्व करा देंगे, ताकि आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.